हे गाइस वासाब क्या हाल चाला है मेरा नाम संदीप है और दोस्तों आज की वीडियो बहुत ज्यादा important होने वाली है सभी mobile user के लिए वो कैसे तो दोस्तों आपने अकसर देखा होगा कोई वे स्मार्टफोन होती है तो उसमें जैसे कि हमें टच करके कुछ भी यूज करना परता है कुछ भी एक्सेस करने के लिए लेकिन मैं इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप बिना किसी भी चीजों को या फिर किसी भी अप्लिकेशन को बिना टच किये हुए उसे कैसे एक्सेस कर सकते हैं इसे अलग वे में देखा जाए तो जो डिसेबल्ड लोग है ना जिनके पास हाथ नहीं है या जो अच्छे से एक्सेस नहीं कर सकते हैं फोन को तो वो डिसेबल्ड परसन भी आसानी तरह किसे फोन को बिना टच किये हुए यूज कर सकते है उसका मैं पुरा प्रोसेस काल नम जो कर देखा आएंगे जैसे, अगर उपर करना यह तो उपर होगा हमें यह मठोग में अबिकेशन अपिं करना है लेकिन बीना टच किये तो दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें और दोस्तों अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और हाँ अगर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो घंटी बरंदबा दिजीगा ताकि और भी वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे इस वीडियो को शेर कर देंगे तो जादा से जादा लोग जान पाएंगे और बहुत सारे डिसेबल्ड लोगों को हेल्प मिलेगा इस वीडियो से वीडियो के नीचे आपको कमेंट कर देना है बेस्ट ट्रिक या नाइस ट्रिक जरूर कमेंट करें तो दोस्तों सबसे पहले आपको जैसे जो है समार्टफोन आपके पास है उसमें देखिए आपको एक अपलिगेसन चाहिए होगा तो यह आप किसी भी फोन में कर सकते हो, बिना टच किये हुए, आसानी तरीके से आप फोन को चुला सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको एक एप्लिकेशन चाहिए होगा, जो कि Google का है, और यह देखिए, इसका नाम है, इसका मैं डानलोड लिंक, प्रोपर तरीके से, ओरिज के लिए बोलता है, तो हम इसे on करेंगे, यह देखिए, यहीं पर होगा, voice access, setting में हो है, इसे हमने on कर दिया, allow, yeah, it's done, continue, allow, voice access, तो हमने यह सब कढ़ी लिया है, या next, next, अब देखिए, यह हमारा हो गया, यह कुछ instruction बगएरे बताएंगे, कैसे हमें इसको use करना है, तो मैं आपको बता देता हूँ, जैसे यहां पर next, next करते जाना है, अगर हमें नीचे scroll करना है, तो हमें scroll down करना पड़ेगा, जैसे देखिए, अब जब यह start हो जाएग press 1, go back, go back, go home, 22, 12, तो यह देखा, आपने यह किस तरह से work कर रहा था, हम आसानी तरिके से use कर पा रहे थे, तो इस तरह से आप भी access ले सकते हो, इस वीडियो को share करें सबके साथ, ता कि और भी लोग जाने, और यह आप use कर सकते हो, जैसे आपने देखा, मुझे भी गलती हो रही थी, तो मैंन नमबर को अलग अलग टाइब से बोला, जैसे अगर मुझे 13 बोलना है, तो मैं 1-3 भी बोल सकता था, कभी-कभी 13 काम नहीं करता था, तो इस तरह समने इसे access किया, तो आप भी इसे use कर दीजी, करिए, और आप आसानी तरिके से use कर सकते हो, इस वीडियो को like करना है, like करके दोस्तों इस वीडियो को share कर देना है, और अगर आपने subscribe नहीं किया हमारे channel को, तो channel को subscribe कर दें, और भी इससे tips history के videos में बनाते रेता हूं, और ये video कैसा लगा हमें, comment में भी बताइएगा, और दोस्तों download link आपको description में मिल जागा, वहां से आप download कर लें, thanks for watching, bye